Hello everyone and welcome to Only IAS. स्वागत है आपका 9 April 2021 की Prelims Booster News Discussion में। आज का पहला इंपॉर्टेंट आर्टिकल बात करता है Anamaya Initiative के बारे में। Anamaya Initiative काफ़ी स्पेशल है, क्यों? क्योंकि कई मंत्रालय और ऑर्गेनाइजेशन इसमें साथ आके काम कर रहे हैं। ये एक मल्टी स्टेक होल्डर इनिशिएटिव है जिसमें अलग अलग भागीदार हैं। जो दो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने इसको लॉन्च किया था, Union Minister of Health and Family Welfare और यूनियन ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर जो है उन्होंने। तो ख़ास बात क्या है कि इसमें ट्राइबल और हेल्थ मिनिस्ट्री की कोलेबोरेशन है। इसके अलावा दो बड़ी फाउंडेशन जैसे पिरामल फाउंडेशन और Bill and Melinda Gates Foundation इसको सपोर्ट कर रही हैं। ये जो इनिशिएटिव है प्रयास करता है कि अलग अलग गवर्नमेंट की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो अलग अलग तरह की स्कीम्स चलाती हैं ताकि जो जनजातीय जनसंख्या है उसके हेल्थ पे काम किया जा सके, उनके स्वास्थ्य के ऊपर फोकस किया जा सके। तो उन सभी को जो भी उनको न्यूट्रिशन को लेकर समस्याएं हैं, हेल्थ को लेकर जो जो स्कीम्स चल रही हैं उसको साथ लेने का प्रयास है यहाँ पर, जिसमें कि अलग अलग तरह की गवर्नमेंट्स, जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, जो फिलेंथ्रोपिस्ट हैं, एनजीओज हैं, फाउंडेशंस हैं, वो सभी मिलकर अपने अपने एफर्ट्स लगाएंगी, कोलेबरेट करेंगी ताकि एक सस्टेनेबल हेल्थ इकोसिस्टम बनाया जा सके, जहाँ केवल हेल्थ मतलब ये नहीं होता कि इलाज करना। अगर हम किसी को न्यूट्रिशियस रखेंगे, वहाँ की अगर पोषक पोषण उनका ठीक से रहेगा तो उनको इलाज की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। तो ये पूरे जो हेल्थ चैलेंजेस हैं भारत की ट्राइबल पॉपुलेशन की, उसके ऊपर फोकस किया गया है। ख़ास बात यह है कि अभी इनिशियली ये 50 एस्पिरेशनल ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किया गया है। 50 एस्पिरेशनल जो ज़िले हैं वहाँ पे लॉन्च किया जाएगा, जहाँ की जनसंख्या, ओवरऑल जनसंख्या जो है उनमें 20% से ज़्यादा जिसमें ट्राइबल पॉपुलेशन हो वहाँ इसको लॉन्च किया गया है। 10 साल के बाद 177 डिस्ट्रिक्ट तक इसको फैला दिया जाएगा और जो डिस्ट्रिक्ट अभी इनिशियली सेलेक्ट होंगे वो कौन करेगा, तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। तो ये जो पूरा इनिशिएटिव है इसका प्रयास क्या है, कोलेबरेटिव लेवल पे सारे जो कंपोनेंट्स उसको साथ लाना, अलग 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 मंत्रालयों, अलग अलग बॉडीज़ के साथ कोलेबरेट करना। इसी Anamaya Initiative की जैसे हमने बात की, ट्राइबल अफेयर्स का एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है। इसके अलावा कुछ और इनिशिएटिव्स हैं। अब देखिए जैसे आलेख है, आलेख क्या एक ई न्यूज़ लेटर है जो कि अलग अलग जो स्टेक होल्डर्स कार्य कर रहे हैं, जो जो भागीदार काम कर रहे हैं जनजातीय जनसंख्या के हेल्थ, स्वास्थ्य और उनके पोषण के अलग अलग आयामों के ऊपर, अलग कोई प्लान्स पे, कोई स्कीम पे काम हो रहा है, कहीं कोई इनिशिएटिव रन हो रहा है, तो उसका पूरा लेखा जोखा आपको इस ई न्यूज़ लेटर से मिलता है। और वहीं एक स्वास्थ्य पोर्टल है जो कि हेल्थ न्यूट्रिशन की जानकारी देता है कि भाई ट्राइबल जनसंख्या जो इंडिया की है, ट्राइबल पॉपुलेशन, उसके हेल्थ की क्या प्रॉब्लम्स है, क्या डेटा है, कोई बीमारी है या फैल रही है, क्या न्यूट्रिशन का लेवल है, उन सब के बारे में। और उसी प्रकार से एक पिरामल स्वास्थ्य नाम का एक सेंटर भी है जो कि आपको हेल्थ और न्यूट्रिशन के बीच बारे में डेटा देता है। तो इस डेटा से और इनकी जो सेंटर है ये आप इसमें एक्सपर्ट्स होते हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के साथ मिल के उनको और इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है और उनको एक तरह से सलाह देता है जिससे बेहतर तरीके से पॉलिसी बन सके।
ताकि जो इंडिया की ट्राइबल पॉपुलेशन है उसके सेहत और स्वास्थ्य के लिए। तो ख़ास बात यह है कि इन सभी चीज़ों को जो देख रहे हैं ना, अलग अलग चीज़ें हैं, इनको भी आप सोच सकते हैं कि अनामया इनिशिएटिव में धीरे धीरे जोड़ा जाएगा। और इसी तरह एक और इनिशिएटिव है गोल, यानी गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स, जहाँ पर ministry of tribal affairs Facebook के साथ कोलेबरेट कर रही है ताकि जो ट्राइबल यूथ है उसको मेंटोरशिप, उसको लीडरशिप ट्रेनिंग दी जा सके, ताकि वो भी डिजिटल अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठा सके। ख़ास बात यह है कि इसे याद कैसे रखना है, तो ये याद रखना है कि अच्छा फेसबुक के साथ भी कोलेबरेट किया है ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने, ताकि अगर कभी प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ जाए तो आपको याद रहे अच्छा किस में था, गोल में था, आलेख में नहीं था, आलेख ई न्यूज़ लेटर है। तो ऐसे जो एक्सेप्शनल क्वेश्चन आते हैं, फेसबुक की आप उम्मीद नहीं करते कि किसी मिनिस्ट्री के साथ नॉर्मली वो काम करेंगे। अमेजॉन ने भी ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री के साथ कुछ इनिशिएटिव लॉन्च किया था अपने वेयर हाउसिंग को लेके। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो आपको याद रखना चाहिए, किस मिनिस्ट्री के साथ कौन सी प्राइवेट बॉडी आई, या पिरामिड हेल्थ की बात हो गई तो वो कहाँ कहाँ उनका जिक्र आता है, ताकि आपके कन्फ्यूजन ना हो आपके अंदर। इसी तरह एक और इनिशिएटिव है एम्पावरिंग ट्राइबल्स ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, जो कि आपको एक ऑनलाइन परफॉर्मेंस डैशबोर्ड है, जिस डैशबोर्ड पे जाके आपको पूरा डेटा मिलेगा कौन सी स्कीम चल रही है, इनिशिएटिव कौन सा लॉन्च किया है, उसने कितना कुछ हासिल किया है, जो इंडिया का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसको भी ध्यान में रखते हुए यहाँ आपको सारा डेटा मिलता है, राइट। ये बात हो गई Anamaya Initiative की। इसी तरह एक और जो अगला हमारा आर्टिकल है वो बात करता है International Virtual Election प्रोग्राम के बारे में। अब ये प्रोग्राम क्या है? ये असल में एक वर्चुअल प्रोग्राम है, नाम से क्लियर है, इंटरनेट के द्वारा रखा गया है, जिसे होस्ट किया था ईसीआई ने, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। मुझे उम्मीद है कि आपको ईसीआई का आर्टिकल पता है, उसकी बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर पता है, राइट। तो जो ईसीआई है इन्होंने ऑर्गेनाइज किया 2021 में। क्यों? क्योंकि इसके अंदर अलग अलग जो मैनेजमेंट बॉडीज़ हैं इलेक्शन की दुनिया भर की, 26 देशों की, वो आई और उन्होंने भी इसमें बैठक में हिस्सा लिया और 3 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने भी इसको अटेंड किया था। क्या काम था इस प्रोग्राम का? इस प्रोग्राम का काम था जो पार्टिसिपेंट है उनको ओवरऑल ये दिखाना, ये बताना, ये इन्फॉर्मेशन देना कि कैसे जो इंडिया का इलेक्टोरल प्रोसेस है वो कैसे काम करता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कैसे, क्योंकि देखिए जब भी ये बात करें तो इंडिया का इलेक्शन इतना महत्वपूर्ण इसलिए है कि बहुत बड़े लेवल पे होता है और ईसीआई बहुत एफिशिएंटली इस पे काम करती है। तो जो भी इनिशिएटिव ये लॉन्च करते हैं वोटर फैसिलिटेशन को लेके, कोविड के टाइम में क्या क्या इन्होंने स्पेशल किया, कैपेसिटी बिल्डिंग कैसे की, आगे अलग अलग राज्यों में इन्होंने क्या क्या इलेक्शन अंडरवे जो है वहाँ क्या क्या करने वाले हैं, ताकि बाकी देश भी सीख सके, right, international virtual election visitor programme के थ्रू। लेकिन ऐसे प्रोग्राम एक बॉडी के तहत चलते हैं, एक एसोसिएशन के अंदर आते हैं। उस एसोसिएशन का नाम है association of world election bodies. जो भी दुनिया भर के देशों में जो बॉडीज़ वहाँ इलेक्शन कराती हैं उनका एक समूह है। ये 2013 में साउथ कोरिया में स्टैब्लिश किया गया और इसका सेक्रेटेरिएट भी साउथ कोरिया की राजधानी सियोल के अंदर है। ये दुनिया का लार्जेस्ट एसोसिएशन है इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज़ का, जिनका पूरा प्रयास है कि दुनिया भर में सस्टेनेबल डेमोक्रेसी को ग्रो किया जाए। कहने का मतलब कि अगर प्रोसीजर सही हो, वोटर्स को पता रहे कैसे उनको वोट देना है, उनको लिए सहूलियत हो वोटिंग देने की और ट्रांसपेरेंट वोटिंग हो, तो भी जाके डेमोक्रेसी स्ट्रांग होगी। लोकतंत्र में तो बहुत इंपॉर्टेंट है ना कि जिसको आप वोट दें वोट उस तक पहुँचे। इसलिए दुनिया भर के जो मेंबर्स हैं वो साथ आते हैं, बॉडीज जो ऐसी हैं, इलेक्शन कमीशन, वो मिल के बैठ के बात करते हैं, कोशिश करते हैं समझने की कि एक दूसरे से क्या क्या सीखा जा सकता है, बेस्ट प्रैक्टिसेस और मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस और नॉलेज को शेयर किया जाता है। तो इसी तरह एक ही इनिशिएटिव है, एसोसिएशन है ए वेब, जिसको 2019 से लेकर 2021 तक इसकी चेयर किसके पास है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास है, याद रखिए, ठीक है। इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि ए वेब की अभी जो चेयरमैनशिप है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास है, राइट। इसी तरह एक अगला आर्टिकल बात करता है Red Sea में हाल में एक ईरानियन फ्रिजिटर को इसराइल ने मार गिराया, और ये ब्लास्ट कहाँ हुआ? तो ये इनका एक ईरानियन कमर्शियल वेसल था एमवे सवीज, जो कि जिबूटी के बिल्कुल साइड में था, वहाँ पर इसे गिराया गया। अब देखिए क्वेश्चन हम इसके आईआर के पर्सपेक्टिव में अभी जाने से पहले ये देखते हैं कि इसका लोकेशन क्या है। कि इसराइल ईरान में हमेशा से कुछ ना कुछ समस्या रहती है, ठीक है। तो पहले ये देखते हैं कि ये जो ब्लास्ट हुआ कहाँ पर हुआ, ये कहाँ अटैक हुआ, Red Sea के पास हुआ। Red Sea की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। Red Sea यहाँ पर है, Red Sea के पास जिबूटी का जो इलाका वो यहाँ जिबूटी है, राइट। Red Sea के दो तरफ, एक तो यहाँ जहाँ इसे कहते हैं चोक पॉइंट, ये एक चोक पॉइंट है। चोक पॉइंट मतलब वो वो जगह है जिसको अगर कभी देशों में युद्ध हुआ तो इसे चोक किया जा सकता है। जैसे यहाँ स्वेज कनाल है, स्वेज कनाल हाल में चोक चोक कर गई थी क्योंकि एक एवरग्रीन नाम की कंपनी का बड़ा सा शिप स्वेज कनाल में जाके फंस गया था। यहाँ पे Suez canal, gulf of Suez, ये खोद के बनाया था ताकि मेडिटेरेनियन सी जो यहाँ पर है, इस मेडिटेरेनियन सी को Red Sea के द्वारा जोड़ के यूरोप को एशिया से जोड़ा जोड़ती है ये नहर, स्वेज नहर। स्वेज नहर ब्लॉक हो गई थी, यानी चोक कर गई थी, तो पूरा जो कार्गो था, जो सामान था, जो मूव कर रहा था, रुक गया था। बहुत बड़ा ट्रैफिक जैम यहाँ लग गया था, आपने न्यूज़ में ज़रूर सुना होगा। तो ऐसी जगहें जहाँ पे चोक पॉइंट होता है बहुत ही सेंसिटिव होती हैं। कोई देशों में जंग हो जाए, कोई इसको चोक कर दे तो किसी देश के पास उसका एनर्जी के लिए तेल सामान नहीं पहुँच पाएगा, तो उसकी अर्थव्यवस्था पर बहुत बुरा असर होगा। तो इसलिए Red Sea बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है। Red Sea के आसपास के देश आपको याद होने चाहिए, इजिप्ट जहाँ पे स्वेज कैनाल भी है, सूडान, इरिट्रिया, जिबूटी, ये सभी, सोमालिया, फिर इस साइड आपको सऊदी अरब, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं यहाँ। यमन, यमन में भी युद्ध हमेशा चलता रहता है, ऊपर जॉर्डन है। तो ये, और तो इससे आपको ये भी पता लगता है कौन से इलाके लैंडलॉक्ड है, कहाँ पे सी का मुंह नहीं है। ऐसे क्वेश्चन अक्सर Geography में आते हैं, तो ये आपको क्लियरली पता होना चाहिए। खास बात यह है, अगर हम Red Sea की बात करें तो यहाँ गल्फ ऑफ अकाबा और गल्फ ऑफ स्वेज कहाँ कहाँ पर है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए एक अच्छी तस्वीर देखते हैं। ये ये देखिए, यहाँ गल्फ ऑफ अकाबा है, ये वाला, ये स्वेज कनाल की नहर है, राइट। यहाँ पर गल्फ ऑफ एडन है, तो गल्फ ऑफ एडन कहाँ पर है, कौन कौन से देश के पास ये है। और यहाँ के रीजन में समस्या ये रहती है कि बहुत सारी पायरेसी होती है, यानी लुटेरे, समुद्री लुटेरे यहाँ बहुत घूमते रहते हैं। तो Red Sea को और पर्शियन गल्फ को कंफ्यूज ना करें। यहाँ पर पर्शियन गल्फ है, ठीक है, इधर गल्फ ऑफ ओमान यहाँ पर है और Red Sea यहाँ पर है। तो Red Sea का नाम रेड क्यों पड़ा, इसके बारे में काफ़ी अफवाहें भी हैं, लेकिन कहा जाता है कि रेड एक अलगी होती थी जो पानी को लाल कर देती है, शायद उसी कारणवश इसका नाम Red Sea पड़ गया। तो इसके कौन कौन से देश हैं आसपास, एक बहुत बड़ा जो रेतीला इलाका है, दोनों तरफ डेजर्ट्स हैं। इधर तो है ही मक्का मदीना है और सऊदी अरब का डेजर्ट है, इधर आपको इजिप्ट और सूडान के रीजन में भी कुछ डेजर्ट देखने को मिलते हैं। तो ये जो पूरा इलाका है, इसकी Geography आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है।
तो ये तो था Red Sea की कहानी, जहाँ पर इसराइल और ईरान के इशू के बारे में हमने जाना। अगला पॉइंट है नाबार्ड के बारे में। नाबार्ड एक की जो बॉडी है, इसको इसने इस बार जो बिजनेस किया है लगभग छः पॉइंट सात छः पॉइंट सात लाख करोड़ का बिजनेस इन्होंने इस साल किया है। तेईस पॉइंट पाँच परसेंट की ग्रोथ रेट रही है। तो इससे हमें ध्यान रखना चाहिए कि नाबार्ड की बॉडी जो कि 1982 में फॉर्म हुई थी, क्यों, क्या करती है, कैसे फॉर्म हुई। तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी एक जो National Bank for Agriculture Rural Development NABARD Act बनाया गया था उन्नीस सौ इक्यासी में, उसके तहत इसको स्थापित किया गया। और जो भी आरबीआई का फंक्शन था एग्रीकल्चर क्रेडिट का लेकर कि क्या उधार देना है, क्या उसको मैनेज करना है, वो सब इनको सौंप दिया गया। तो नाबार्ड का काम क्या है, पहले एक डेवलपमेंट बैंक है जो रूरल सेक्टर के ऊपर फोकस करता है और देखता है कि जो कृषि और जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पर बैंकिंग और फाइनेंस की सुविधाएं दी जा सके। स्पेसिफिकली फोकस कहाँ, एग्रीकल्चर के ऊपर। तो ये कोऑपरेट करता है आरबीआई के साथ और आरबीआई तीन डायरेक्टर्स भी देता है नाबार्ड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में, और नाबार्ड रिकमेंडेशन देता है आरबीआई को किन चीज़ों को लेके कि कौन से कोऑपरेटिव बैंक को आपको लाइसेंस देना चाहिए, किन स्टेट कोऑपरेटिव बैंक को गांव में कहाँ पे किस जगह पे ब्रांचेस खोलने हैं। नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ है, मुंबई में। ये क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी। अब इसका काम क्या होगा, इसका काम जैसे हमने ऊपर भी मेंशन किया कि ये प्राइमरी एग्रीकल्चर और रूरल क्रेडिट का काम देखता है। तो वहाँ पे जो रिफाइनेंस की बात है, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, ग्रामीण इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना है, या फिर वहाँ के कोऑपरेटिव बैंक या रीजनल रूरल बैंक जो होते हैं, ग्रामीण बैंक, उनकी बैंकिंग प्रैक्टिसेस, उनके जो बैंकिंग सॉल्यूशंस है उसके ऊपर काम करना, यूनियन गवर्नमेंट की जो डेवलपमेंट स्कीम्स हैं, किसी अगर किसी लोन को रीफाइनेंस करना है तो ये सब काम नाबार्ड देखती है। इसके अलावा ये इंटरनेशनल पार्टनरशिप भी रखती है, जैसे वर्ल्ड बैंक के साथ कई ऐसे इनके करार होते हैं ताकि रूरल डेवलपमेंट और एग्रीकल्चर के अलग अलग प्रैक्टिसेस को बढ़ावा दिया जा सके। कोई अगर प्रोग्राम चल रहा है गवर्नमेंट का जहाँ जहाँ लोन देना है या फंडिंग देनी है, तो वहाँ नाबार्ड जैसी बॉडीज़ आके फंडिंग देती हैं, तो इससे उनको फिर इस बार प्रॉफिट हुआ है, राइट। ये हो गई नाबार्ड की बात। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Tribunals Reforms के बारे में। हाल ही में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने एक नया ऑर्डिनेंस प्रोमुलगेट किया है जो कि है Tribunals Reforms. इसके अंदर कई बदलाव किए गए हैं। बदलाव ये किए गए हैं, कई सारी जो अपलेट बॉडीज़ थी उनके कार्य को अलग अलग और जुडिशियल बॉडीज़ को भेजा गया है। जैसे हमें पता है कि केवल इंडिया में जो जुडिशियल न्यायिक प्रणाली है उसमें कोर्ट्स होते हैं, इनके अलावा अलग जुडिशियल बॉडीज़ भी होती हैं, कुछ ट्राइब्यूनल्स होते हैं। तो उसी तरह ये जो ऑर्डिनेंस पास किया गया है ये सेंट्रल गवर्नमेंट को शक्ति प्रदान करता है कि वो जो ऐसे ट्राइब्यूनल्स बनाए जाएंगे इनमें किसको अपॉइंट करना है, उनकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, कितनी सैलरी दी जाएगी, क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उनके एम्प्लॉयमेंट के, इसके ऊपर लॉ बना सकेगी। तो इसके अंदर चेयरपर्सन और जो मेंबर्स ऑफ ट्राइब्यूनल्स होंगे वो कौन अपॉइंट करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट। लेकिन ये जो अपॉइंट करेंगे चेयरपर्सन वगैरह, इसको रिकमेंड कौन करेगा, तो एक सर्च कम सिलेक्शन कमेटी होगी। यानी सरकार ये डिसाइड करेगी कौन कैसी सैलरी लेगा और किस तरह के उनके अपॉइंटमेंट का टर्म रहेगा, कितने टाइम तक उनको अलाउंस दिया जाएगा, कब रिजाइन करेंगे, कब रिमूवल होगा। लेकिन जो उनका चुन, जो उनको चुनने की प्रक्रिया है उसके लिए एक सर्च कम सिलेक्शन कमेटी होगी, जिस कमेटी के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उसको हेड करेंगे और या फिर कोई अगर सुप्रीम कोर्ट के जज वो अपॉइंट करते हैं तो वो उसको हेड करेंगे। तो इसके अंदर एक चेयरपर्सन होंगे ट्राइब्यूनल्स के, जिनका चार साल का पीरियड होगा या फिर जब तक वो सत्तर साल के हो जाए तब तक का, राइट।
और इसके अलावा जो बाकी मेंबर ट्राइब्यूनल्स के होंगे उनका एज 67 ईयर्स या 4 साल की पूर्ति क्या होगा, राइट। तो ऑर्डिनेंस ये जो कर रहा है ये कई सारे ट्राइब्यूनल्स और अपीलेट अथॉरिटीज़ को फाइनेंस एक्ट से बाहर निकालता है। जैसे एयरपोर्ट अपीलेट ट्राइब्यूनल जो बनाया गया था 1994 में, और इसके अलावा जो अपीलेट बोर्ड बना था ट्रेड मार्केट्स एक्ट के तहत उसको हटाया गया। फिर जो एक फिल्म सर्टिफिकेशन अपीलेट ट्रिब्यूनल था उसको हटाया गया। तो ये सारे जो ट्राइब्यूनल्स थे जिनका उतना काम रहा नहीं अब तो उनको हटा दिया गया कि भाई कोई अपील आपको अगर ट्रेड मार्केट्स एक्ट में लानी है तो आप इस बॉडी के पास जाएंगे, अगर फिल्म सर्टिफिकेशन सेंसर बोर्ड वाला कुछ इशू आता है तो आप इस बॉडी के पास, इस ट्राइब्यूनल के पास जाएंगे। तो इन ट्राइब्यूनल्स को हटा के कोशिश की गई है कि कुछ नया ऐसा बॉडी बनाया जा सके, जुडिशियल बॉडी। तो ये ऑर्डिनेंस था। समझने की बात यह है कि एक सर्च कम सबमिट कमेटी होगी जो इन चीज़ों को कैसे कौन चुनता है उसको लीड करेगी। ये हो गई किस चीज़ की बात, ट्राइब्यूनल रिफॉर्म की बात। क्यों रिफॉर्म किया गया? क्योंकि ये जो ट्राइब्यूनल से ऑलरेडी इन पर कोई विशेष कार्य हो नहीं रहा था, तो इनके बदले में एक नया ट्राइब्यूनल बनाने की बात की गई है। तो ट्राइब्यूनल्स में होते क्या हैं? ट्राइब्यूनल से कासी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि जैसे सी ए टी, बताइए नाम इसका फेमस है, क्वेश्चन भी आ चुका है इसमें, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल होता है। इस तरह के ट्राइब्यूनल्स होते हैं जो किस चीज़ का काम करते हैं, कोई भी अगर प्रशासनिक समस्या होती है उन, उनके बारे में ट्राइब्यूनल्स बनाए जाते हैं। तो दो आर्टिकल भी है, आर्टिकल 323A, 323B, जो बात करते हैं ट्राइब्यूनल्स के विषय में कि उनके पास कैसे कैसे उनको डील करना है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन में भी इसके लिए प्रोविजन दिया गया है। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि ट्राइब्यूनल्स क्या होते हैं और क्या नया ऑर्डिनेंस आया है। आगे इसी तरह एक जो आर्टिकल है वो बात करता है मधु क्रांति पोर्टल के बारे में। तो यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर और फैमिली वेलफेयर, जो वेलफेयर है यानी कृषि मंत्री, उन्होंने मधु क्रांति पोर्टल को लॉन्च किया गया लॉन्च किया है। इसके साथ साथ उन्होंने हनी कॉर्नर भी लॉन्च किए हैं। हनी कॉर्नर हैंडल कौन करता है? तो नेफेड हैंडल करता है। तो मधु क्रांति पोर्टल के बारे में पहले जानते हैं। ये असल में एक इनिशिएटिव है एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का, प्लस नेशनल बी बोर्ड जो है यानी मधुमक्खी वाला बोर्ड, ये सब मिलके नेशनल बी कीपिंग और हनी मिशन रन करते हैं। उसके अंतर्गत एक इनिशिएटिव है। ये क्या करेगा ये पोर्टल भाई? ये पोर्टल ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेगा ताकि पता लगा जा सके कौन से हनी का कौन सा सोर्स है, कौन सा बिहीव कहाँ पर है, कौन सा किस तरह का हनी हमें प्रोवाइड करता है, ताकि और ज़्यादा हनी क्वालिटी लेवल पे लाया जा सके और अगर ज़रूरत है तो उनको बीज की रिप्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके। इसी तरह जैसे हमने देखा कि भाई एक पोर्टल बनाया जहां आपको सारी जानकारी मिलेगी ट्रेस करने के लिए हनी कहाँ से आ रहा है, क्या बात है। उसी प्रकार से हनी कॉर्न हनी कॉर्नर बनाए गए, यानी हनी की मार्केटिंग के लिए शहद अगर बेचा जाता तो एफपीओ के साथ मिलकर नेफेड ने चौदह से पंद्रह हनी कॉर्नर खोले हैं दिल्ली और मसूरी में, जिन्हें डेवलप किया किसने? नाफेड ने, राइट। तो हनी कॉर्नर का नाम तो आपको पता ही चल गया और मधुक्रांति पोर्टल भी समझ आ गई आपको। आगे अगला आर्टिकल बात करता है एक जो पेट्रोल वेसल इंडिया ने सेशेल्स को दिया है जोरेस्टर, उसके बारे में। इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने एक fast patrol vessel PS Zoroaster को सेशेल्स को हाल ही में एक वर्चुअल इवेंट के दौरान उनको भेंट किया। तो ये जिसे बनाया है जिस कंपनी ने, उसका नाम है Garden Reach Ship Building and Engineering. इस फास्ट पेट्रोल वेसल का काम है पेट्रोलिंग करना, स्मगलिंग वगैरह रोकना, एंटी पोचिंग को रोकना, और जो रेस्क्यू मिशंस होते हैं उनको रन करना। खास बात यह चौथा फास्ट पेट्रोल वेसल है जो इंडिया ने गिफ्ट किया है सेचुलिस को, और इससे पहले टोपाज, कॉन्स्टेंट और पेट्रोल बोट हर्म्स को इंडिया गिफ्ट कर चुका है। किसको? सेचुलिस को। सेचुलिस की कहाँ लोकेशन है ये आपको याद होना चाहिए। इसके अलावा एक million watt solar power plant Romainville island जो सेचुलिस का है वहाँ इंडिया ने हैंड ओवर किया था। ये जो प्लांट है ये solar photovoltaic democratisation project project जो इंडिया का उसका हिस्सा है, जो सेचुलिस में इंडिया एज अ ग्रांट दे रहा है। तो ये इसमें सोलह चौदह lakh unit of power annually इनमें बनेगी और ये सोलर प्लांट इंडिया अपने सॉफ्ट, जिसे कहते हैं ना सॉफ्ट पावर प्रोजेक्शन करने की कोशिश में है और ऐसे देशों के साथ संबंध बढ़ाने के लिए अफ्रीका में आउटरीच है जहाँ पे बहुत सारी इंडियन जनसंख्या भी रहती है, भारतीय मूल के लोग हैं। तो इसी तरह मजिस्ट्रेट कोर्ट जो इनका बन रहा है वो कोर्ट बिल्डिंग विक्टोरिया सेशल्स में, वो भी इंडिया बना रही है। और ये जो कोर्ट बिल्डिंग है इंडिया का पहला मेजर सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जो सेशल्स में है, जिसे कि ग्रांट असिस्टेंस के साथ बनाया गया है। इसके लिए ग्रांट भी इंडिया दे रही है। इतनी बातें सेशल्स की कर ली तो भाई क्यों दिया जा रहा है, कहाँ लोकेशन है ये देख लीजिए। अब देखिए ये इलाका है सेशल्स का, तो ये किस कोने के इलाके में, ये आपका मेडागास्कर है, ये मोज़ाम्बिक है। तो यहाँ पे आपको तो आवश्यकता होगी, छोटा सा आइलैंड देश है ये, सिक्योरिटी के लिए यहाँ सी पायरेसी बहुत ज़्यादा है, ऊपर सोमालिया है तो ख़तरा भी रहता है, तो इसलिए इन्हें ज़रूरत होती है तो इंडिया इनको सपोर्ट प्रोवाइड करता है। आइए अब देखते हैं आपने कितना कुछ याद रखा और सही समझा। Anamaya Initiative एक मल्टी स्टेक होल्डर इनिशिएटिव है ministry of social justice empowerment का। Association of world election body A web जो है 2013 में स्टैब्लिश हो गई, इसकी सेक्रेटरीट सियोल साउथ कोरिया में है। NABARD उन्नीस सौ बेरासी बारह जुलाई को स्टैब्लिशमेंट हुआ और ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। बॉडी ऑफ वाटर जो Red Sea को इंडियन ओशन से कनेक्ट करता है उसका नाम है गल्फ ऑफ अकाबा। अब यहाँ याद रखिए गल्फ ऑफ अकाबा किस साइड था, सुएज कनाल किस साइड था, सुएज कनाल किसको जोड़ रहा है Red Sea से, ये भी आपको पता होना चाहिए। और PS Zoroaster एक हाइड्रोग्राफिक सर्वेशिप है। इनमें से कितना सही हुआ आपका, कितना गलत हुआ, आई होप आपने सारे सही किए होंगे, काफ़ी सिंपल क्वेश्चंस थे। तो आज के लिए इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and have a nice day.